Hi friends, hope you all are doing well. आज आप देख रहे हैं मेरे पास है Chik protein solution hair fall prevent egg white shampoo, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है 340 ml का है, for thick and healthy hair which they have said about this shampoo. और ये एग वाइट प्रोटीन इसका मेन इंग्रेडिएंट बताया गया है। और इस शैम्पू का कॉस्ट 340 ml की बॉटल का कॉस्ट जो है वो है 178 रुपीज़। इसकी जो शेल्फ़ लाइफ है वो दो साल की है। आप इसका शेप देख सकते हैं, ये अंडे का शेप है। अच्छा लग रहा है अंडे का शेप देखने में। जैसा आप देख सकते हैं शैम्पू में यहाँ लिखा हुआ है कि Chik hair fall prevent egg white shampoo has goodness of egg white protein. It strengthens damaged hair by reducing hair fall, thereby helping you to get thicker looking healthy hair. Reduces hair fall due to hair breakage based on lab results under test condition. Direction of use में लिखा हुआ है apply on wet hair, lather and rinse, यानी कि झाग बनाइए फिर धो लीजिए। इंग्रेडिएंट में आए तो इसमें है वाटर, सोडियम लॉरेट सल्फेट, जिसको हम Sls कहते हैं, जो कि क्लीनिंग एजेंट होता है और ज़रूरी होता है शैम्पू के लिए। लेकिन अगर इसका कंसंट्रेशन ज़्यादा हो गया या इसका रेशो ठीक से शैम्पू में नहीं है तो ये बालों को ड्राई कर लेता है, या एक्सेसिव यूज़ अगर आप शैम्पू का करते हैं और जिसमें Sls होता है तो ये आपके बाल ड्राई हो जाते हैं, ड्राई और फ्रिजी। देन इसमें है पॉलीडाईमिथाइल साइलोक्सेन, जो कि अगेन बालों को शाइनी और सिल्की बनाता है। Then it has cocamidopropyl betaine, जो कि फोम बूस्टर है और डर्ट को कम करता है, यानी कि डर्ट को रिमूव करता है बालों से। और है सोडियम क्लोराइड, जिसको जो कि शैम्पू की जो कंसिस्टेंसी होती है उसको थिक करता है। Fatty amide M E A again is a foaming agent. लेकिन ये जो जितनी भी चीज़ें मैंने जिनके भी नाम लिए हैं, अगर इनका रेशो ज़्यादा हो जाए किसी भी शैम्पू में या आप इसे एक्सेसिव यूज़ कर रहे हो तो इससे बाल ड्राई और डैमेज हो जाएंगे थोड़े दिनों में। So they are not good for long use और एक्सेसिव यूज़, जो कि कहते हैं कि you can use it every day, तो उससे आपके बाल ड्राई हो जाएंगे और डैमेज हो जाएंगे। इसके अलावा इसमें इंग्रेडिएंट हैं जैसे कि फ्रेगरेंस, ग्लाइकोल डिस्टीरिएट जो कि एक थिकनिंग एजेंट है और जो शैम्पू का टेक्सचर होता है उसको एनहेंस करता है। देन इट हैज़ कार्बोमियर, जो कि बालों को सॉफ्ट और स्मूथ बनाने के लिए यूज़ होता है और कंसिस्टेंसी जो होती है उसको भी इम्प्रूव करता है, शैम्पू की कंसिस्टेंसी को। Then it has hydrolysed egg white protein. Egg white protein तो वैसे भी इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट बताया गया है, जो कि बालों के गिरने को रोकता है, बालों को हेल्दी बनाता है बालों को शाइनी बनाता है, हेयर ग्रोथ अच्छी करता है। बालों की हेल्थ के लिए और स्कैल्प की हेल्थ के लिए एग वाइट प्रोटीन जो है वो काफ़ी अच्छा माना जाता है। It has got hydroxy propyl trimonium chloride जो कि जिसमें कंडीशनिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। P E G forty five M that is for shine and moisture, ये फ्रिजी हेयर को कंट्रोल करता है। D M D M hydantoin, ये एक प्रिजर्वेटिव की तरह यूज़ होता है। डाइसोडियम ई डी टी ए जो मेटल का डिपॉजिट होता है स्कैल्प और हेयर में, उसको होने से रोकता है, it prevents that deposit. Then mica titanium dioxide जो कि ट्रांसपेरेंसी को कम करता है और ओपेकनेस को बढ़ाता है, यानी कि थिकनेस को बढ़ाता है। Citric acid is for pH and sodium hydroxide is again for pH, यानी कि पीएच बैलेंस करने के लिए यूज़ होते हैं। इस शैम्पू में ये क्लेम किया गया है कि hair fall रोकता है, हेयर की हेल्थ के लिए अच्छा है। ऑब्वियसली इसमें ये क्लेम यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि prevent hair fall and strengthen hair. And जो इसमें जो जिस जो इंग्रेडिएंट इसमें दिए गए हैं वो भी ये क्लेम करते हैं कि ये सॉफ्टनेस को और हेयर की जो शाइनी और सॉफ्ट बनाता है। इस शैम्पू को यूज़ करने के बाद मेरा एक्सपीरियंस बहुत ख़राब रहा। एक तो इसकी स्मेल बहुत ख़राब है, दूसरा मेरे बाल रफ़ और ड्राई हो गए और बिल्कुल लस्चरलेस हो गए, कोई शाइन नहीं है मेरे बालों में। और मेरे बाल मतलब पकड़ो तो इतने ऐसा लगता है कि जैसे बर्तन धोने का जूना पकड़ा हुआ है। तो मुझे एक बार मैंने वॉश कर देखा, हो सकता है कि you know मुझे ऐसा लगा कि हो सकता है कि पहली बार में समझ में नहीं आया होगा। मैंने दूसरी बार भी वॉश किया तो hair fall में तो खैर कोई कमी नहीं आया और एक दो बार के वॉश में मैं नहीं कह सकती, लेकिन जो इसके इंस्टेंट रिजल्ट हैं वो मैं आपको बता रही हूँ। तो इसकी खुशबू बहुत ख़राब है, बाल बिल्कुल मेरे कर्ली हेयर हैं और वो बहुत ख़राब हो गए हैं, बिल्कुल ड्राई एंड डैमेज लगते हैं। इसमें बहुत सारा लादर आता है, यानी कि झाग बहुत बनता है जो कि सही नहीं है। इसका मतलब इसके जो Sls है वो बहुत ज़्यादा है और मेरे बाल धोने के बाद जो हैं वो मैनेज ही नहीं हो रहे हैं, क्योंकि इससे एक तो रफ़ हो गए हैं मेरे बाल, ड्राई हो गए हैं, ऐसा लग रहा है सारा जो उसका नेचुरल ऑयल है वो निकल गया है, बिल्कुल जूट जैसे लग रहे हैं। और मैं यकीन मानिए मैंने कंडीशनर भी यूज़ किया डव का, इसको यूज़ करने के बाद, उसके बाद भी मेरे बाल जो हैं वो अपनी फॉर्म में नहीं आ पा रहे हैं। तो जो शैम्पू पहले और दूसरे वॉश में ही बालों को इतना ख़राब कर दे आफ्टर जस्ट आफ्टर वॉश, वो समझ लीजिए वो शैम्पू किस तरीके का होगा। मैं आपको इस शैम्पू को बाय करने का सजेशन तो नहीं दे सकती because मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही ख़राब है। दो बार वॉश करने के बाद मेरे बाल बहुत ख़राब हो गए हैं, मुझे उन्हें ठीक करना पड़ेगा दोबारा। So I am not going to use this shampoo for my hair और for for any part of my body, not even for my feet. और इसको ये मेरे लिए एक वेस्ट रहा।
मैं आपको सजेस्ट नहीं कर सकती इसे ख़रीदने के लिए क्योंकि मेरे लिए बहुत हॉरिबल, you know experiment रहा या एक्सपीरियंस रहा। अगर आपको फिर भी लगता है कि आपको यूज़ करना है तो आप कर सकते हैं, but for me it was no no. आज के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, बाय।